नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में गर्मी में कौन सा जूस पीना चाहिए इसके बारे में जानकारी देंगे। फ्रेश जूस पीने में बहुत टेस्टी और हेल्दी लगते हैं। गर्मी में ऐसे कई फल आते हैं जिनसे आसानी से जूस तैयार कर सकते हैं। आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गर्मी में कौन सा जूस पीना चाहिए। घर में कोल्ड ड्रिंक्स या पैक्ड जूस पीने की बजाय आप फलों के ताज़ा जूस जरूर पिएं। फ्रेश जूस पीने में बहुत टेस्टी और हेल्दी लगते हैं। गर्मियां आ गई है और तापमान हर दिन एक नई ऊंचाई पर पहुंच रहा है, इसीलिए स्वास्थ्य समस्याओं से बचने के लिए हाइड्रेट रहना बहुत जरूरी है। पानी निसंदेह एक चमत्कारिक पेय है, लेकिन अगर आपको पानी का स्वाद पसंद नहीं है तो फलों का रस पीना भी हाइड्रेट रहने का एक स्वस्थ तरीका है। हालांकि तैयार जूस पीने से उद्देश्य पूरा नहीं होगा क्योंकि वे आपके स्वास्थ्य को अधिक नुकसान पहुंचाते हैं। कोल्ड प्रेस्ड जूस पीना एक स्वस्थ विकल्प है जो स्वादिष्ट होने के साथ-साथ ढेर सारे स्वास्थ्य लाभों से भरपूर होता है। बेल का जूस। बेल का जूस भी बेहद ठंडा माना जाता है और आयुर्वेद में इसके बहुत फायदे हैं। इस जूस को बनाने के लिए मिक्सर की भी जरूरत नहीं पड़ती। बेल को तोड़कर उसका पल्प एक बड़े बाउल में निकालकर पानी के साथ किसी बड़े मेशिंग स्पून या हैंड से मिक्स कर दें। स्वाद बढ़ाने के लिए थोड़ा नमक, चाट मसाला और चीनी डाल सकते हैं। इसके बाद बड़ी छलनी से छानकर आइस क्यूब डालकर सर्व करें। अनार का जूस। दोस्तों, अनार का रस एक लोकप्रिय पेय बन गया है। एक अनार में लगभग 30 मिलीग्राम विटामिन सी होता है, जो दैनिक अनुशंसित मात्रा का लगभग 40% है। सूजन एवं हृदय संबंधित समस्याओं के अलावा बहुत सारी स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं को दूर करने में अनार का बहुत बड़ा योगदान है। तरबूज। दोस्तों, गर्मी के मौसम में मिलने वाला तरबूज कई प्रकार के पोषक तत्वों से भरा होता है। वाटरमेलन जूस में अमीनो एसिड, एंटीऑक्सीडेंट्स और लिपोसिन की उच्च मात्रा के साथ ही पोटेशियम, सोडियम और कैलोरी की बहुत कम मात्रा होती है। इसीलिए आप इस समर सीजन में तरबूज का जूस बनाकर जरूर पिएं। नींबू पानी। दोस्तों, लेमन मिंट डिटॉक्स ड्रिंक यानी नींबू पानी हम सभी को अपने शरीर और दिमाग को साफ रखने के लिए कभी-कभी डिटॉक्स करने की जरूरत होती है। खास तौर पर होममेड डिटॉक्स के साथ अपना खुद का डिटॉक्स पेय बनाने के बारे में आपका क्या ख्याल है? नींबू गर्मी के मौसम में खीरे और पुदीने के रस के साथ सबसे लोकप्रिय डिटॉक्स पेय में से एक है। ये पेय विषाक्त पदार्थों की निकासी और पाचन में मदद करता है। इसके अलावा यह आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ाता है। गन्ने का रस। जी हाँ दोस्तों, गन्ने के रस में natural sugar, sodium, potassium, calcium मैग्नीशियम और लोह तत्व जैसे मिनरल्स पाए जाते हैं, जिनकी कमी से हमें अक्सर प्यास का अनुभव होता है। इसीलिए गर्मियों में इसका सेवन करना लाभदायक होता है। गन्ने का रस गन्ने को पीस कर निकाला जाता है, जो प्राकृतिक रूप से मीठा, स्वादिष्ट और पोषक तत्वों से भरपूर होता है। इसका सेवन स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होता है, इसीलिए आपको गर्मियों में गन्ने का जूस जरूर पीना चाहिए। खरबूजा। सामान्य रूप से आप गर्मी के प्रभाव को कम करने के लिए खरबूजे का जूस का सेवन जरूर करें। यह आपके शरीर में पानी की कमी को दूर करने में सहायक होता है। गर्मी के मौसम में खरबूजे का सेवन करने से आपको कई प्रकार की स्वास्थ्य समस्याओं से भी बचाया जा सकता है, क्योंकि खरबूजे के जूस में पोषक तत्व और खनिज पदार्थ अच्छी मात्रा में होते हैं। खरबूजे के पोषक तत्व की बात की जाए तो ये फल कैलोरी, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फाइबर आदि से भरपूर होता है। आम का रस। दोस्तों, आम बहुत ही स्वादिष्ट फल होते हैं और स्वादिष्ट फल होने के साथ हमारे स्वास्थ्य के लिए भी ये फल बहुत लाभकारी होता है। आम के जूस में pectin, vitamin C, vitamin A और बीटा कैरोटीन होते हैं, जो सीरम कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करता है। पाचन प्रक्रिया को ठीक करने, वजन घटाने में, प्रतिरक्षा शक्ति को बढ़ाने और एनीमिया आदि के लिए आम के रस का सेवन बहुत ही लाभदायक होता है। आम का रस लोहा और विटामिन बी सिक्स का एक बहुत बड़ा स्रोत है, जो मस्तिष्क स्वास्थ्य के आदर्श खाद्य पदार्थों में से एक है। इसीलिए गर्मियों में आम के जूस का सेवन जरूर करें। तो दोस्तों, देखा आपने कि गर्मी में कौन सा जूस पीना चाहिए। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और भी अच्छे-अच्छे स्वास्थ्य संबंधित वीडियो देखने के लिए और सबसे पहले वीडियो पाने के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाएं। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।